दोस्तों, VYAPAM की एग्ज़ाम में MP Police की एग्ज़ाम, वन रक्षक की एग्ज़ाम, जेल प्रहरी की एग्ज़ाम और भी अन्य कई सारी Patwari आदि की एग्ज़ाम जो है वो चुनाव से पहले हुई। मध्य प्रदेश के लाखों युवा जो हैं इन एग्ज़ाम्स में शामिल हुए और ये जो भर्ती परीक्षाएँ हुई इनमें सबसे पहली बात तो ये किसी में सिलेबस चेंज कर दिया गया, किसी में बहुत कम वक्त, बहुत कम टाइम मिला स्टूडेंट को। इसके अलावा जो है भर्ती परीक्षाओं में आप लोगों ने देखा कि क्वेश्चन जो है वो भी ऊटपटांग और इधर उधर से तरह तरह के पूछे गए। इन सब मुद्दों पर जो है विद्यार्थियों की नाराजगी हमेशा से रही है। एग्जाम की बार बार ऑफलाइन कराने की मांग जो है उठती रही है। इन सब के बीच में तमाम भर्ती परीक्षाएं जो है मध्य प्रदेश में आयोजित हुई और मध्य प्रदेश के युवा जो है केवल इस बात से संतुष्ट हुए कि कम से कम भर्ती परीक्षाएं तो हो रही हैं, आ रही हैं। लेकिन अब स्थिति यह है कि ज्यादातर जो भर्ती परीक्षाएं हुई उनके रिजल्ट जो हैं वो नहीं दिए गए हैं। मतलब स्टूडेंट जो हैं वो ये सोच के चल रहे थे कि चुनाव के बाद जो है रिजल्ट सब आएंगे और ज्वाइनिंग स्टूडेंट को मिलेगी। लेकिन अब जो है धैर्य, जो स्टूडेंट है उनका धैर्य टूटता जा रहा है और स्टूडेंट के साथ साथ मध्य प्रदेश के तमाम जो टीचर्स हैं उनके गले भी अब ये बात नहीं उतर रही है कि इतना विलंब किस कारण से इन भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट में हो रहा है। अब अगर भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट नहीं आते हैं तो फिर स्टूडेंट जो है कब तक फिजिकल करें, क्योंकि अलग-अलग परीक्षा के अलग-अलग चरण हैं। जैसे कि वन रक्षक जेल प्रहरी में भी फिजिकल होता है, सबसे ज़्यादा जो है स्टूडेंट ने फॉर्म भरा था MP Police में, उसका फिजिकल होता है। तो फिजिकल की तैयारी आखिर कब तक करते रहें, मतलब दो महीने, चार महीने, छः महीने, आठ महीने, ऐसे में स्टूडेंट के माइंड में नेगेटिविटी आती है। अब रिजल्ट आपने दे भी दिया और फिर स्टूडेंट ने फिजिकल की तैयारी तब तक छोड़ी दी और पंद्रह दिन बाद फिजिकल ले लोगे तो कैसे ये सब चीजें होंगी। तो समय पर रिजल्ट जारी हो, फिजिकल के लिए कम से कम डेढ़ महीने दो महीने का समय मिले, तब फिर जो है सही कंपटीशन होगा। नहीं तो जैसे भर्ती परीक्षाओं में वैकेंसी पहले तो निकाली नहीं चार साल और फिर जो है निकाली भर्ती तो बहुत कम समय में परीक्षा ले ली। सही मापदंड जो है योग्य अभ्यर्थियों का नहीं हो पाता है। अब तमाम तरह की चीजें हो गई। ट्विटर पर भी हमने हैशटैग चला लिया, ठीक है। ट्विटर पर जिस दिन हैशटैग चला था उस दिन भी ठाकुर सर ने एक वीडियो डाला था ट्विटर पर हैशटैग चलाने के लिए, वो काम भी हुआ। इसके अलावा जो है तमाम तरह की अन्य कोशिशें विद्यार्थियों की तरफ से और अलग-अलग टीचर्स की तरफ से की गई हैं। उन सभी शिक्षकों का बहुत-बहुत धन्यवाद जो विद्यार्थियों के हित में इतना काम करते हैं मध्य प्रदेश में।
लेकिन अब स्थिति ऐसी है कि ESB यानी कि जो मध्य प्रदेश का भर्ती बोर्ड है जिसने सब परीक्षाएं ली थी उसको जगाने का अवसर है। तो अब मध्य प्रदेश के स्तर पर सभी सभी Student और सभी टीचर्स की तरफ से पहले तो अपने अपने यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड होना चाहिए, वीडियो डलना चाहिए, ताकि जो है आवाज़ कहीं से कहीं, मतलब मीडिया की भी जो है चीज़ें, मतलब मीडिया का भी ध्यान इस तरफ आए और मीडिया के माध्यम से और अन्य माध्यम से ये बात ESB तक, सरकार तक पहुंचे। पहुंचाने का प्रयास तो तमाम लोगों के द्वारा किया गया है। मध्य प्रदेश में लाखों विद्यार्थी जो हैं परीक्षाओं की रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। मतलब बहुत सारी चीजें अभी तक हुई हैं, लेकिन अब क्या, आखिर क्या आंदोलन का इंतजार सरकार कर रही है या Student का आक्रोश जो है वो बड़े पैमाने पर ESB देखना चाहता है? मतलब स्थिति जो है लगातार गंभीर होती जा रही है। तो मैं अपनी तरफ से एक बार फिर ESB से यही अनुरोध करूंगा कि भैया जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी कर दो। Student जो है आंदोलन के लिए, Student जो है अपनी आवाज़ सरकार तक, ESB तक पहुंचाने के लिए तैयार हो रहे हैं। उनकी मानसिक स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है। Satyadhi Sharma classes भी हर स्तर पर विद्यार्थियों के साथ में हमेशा से रहा है, लेकिन ऐसी कोई नौबत ना आए उससे पहले ही रिजल्ट आ जाए और सभी Student कैलेंडर जारी करने के लिए मांग कर रहे हैं, MPSI की भर्ती के लिए मांग कर रहे हैं। मान लीजिए कैलेंडर जारी नहीं भी होता है, भर्ती नहीं भी नहीं आती है तो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम पुराने रिजल्ट तो पहले क्लियर हो। तो मैं सभी लोगों से यही अनुरोध करूंगा कि सरकार तक अपनी बात पहुंचाएं। जैसे कि अन्य लोग वीडियो बना रहे हैं तो सभी लोग इस तरह का वीडियो बनाएं और Student का हर स्तर पर साथ दें, क्योंकि विद्यार्थी अगर बेरोजगारी के दौर से गुजर रहा है और लगातार जो है इंदौर जैसे, भोपाल जैसे शहरों में अपने घर का पैसा खर्च करके रह रहा है तो उसे उसकी मेहनत का फल मिलना चाहिए। तो जो, जो भी लोग इस बारे में अपनी राय व्यक्त करना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। Satyadhi Sharma classes आप लोगों के साथ है और मुझे उम्मीद रहेगी कि रिजल्ट जो है वो जल्दी से जल्दी आएंगे। पहले बात आई थी, पहले जो है ये खबर भी आई थी कि, और तमाम सूत्रों ने बताया था कि जनवरी के प्रथम सप्ताह में जो है रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन प्रथम सप्ताह और दूसरा सप्ताह भी बीत गया है। अब इंतज़ार बहुत ज़्यादा हो गया है और अब रिजल्ट आना बहुत ज़रूरी, क्योंकि अभी सर्दियों के टाइम पे रिजल्ट नहीं आया और मार्च तक अगर नहीं हुआ मान लो फिजिकल, तो फिर फिजिकल के लिए भी स्टूडेंट को दिक्कत है और दूसरा फिर केंद्र की आचार संहिताओं का भी दौर आ जाएगा, फिर वो भी एक बड़ी समस्या रहेगी, एक बहाना रहेगा। तो जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी होना चाहिए। सभी विद्यार्थी इस वीडियो को लाइक करें और सभी लोग कमेंट करके बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और सरकार तक अपनी बात पहुंचाएं। और अलग-अलग टीचर्स जो हैं उनसे भी ये अनुरोध रहेगा कि वो भी अपने स्तर पर प्रयास करें। और satyadhi sharma classes हर स्तर पर स्टूडेंट के साथ हमेशा से रहा है, रहेगा। Thank you very much. जय हिंद।